हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही यूट्यूब चैनल LGR STUDY में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग आने वाले ITI exam के लिए science के vvi objective question का तैयारी करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि आज ये इस वीडियो सीरीज की दो नंबर वीडियो है। एक वीडियो दोस्तों ऑलरेडी हम science के लिए अपलोड कर चुके हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। अगर अभी तक आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जिसका लिंक दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम दे दिए हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपका जो पहला क्वेश्चन होगा वो बारह नंबर होगा, क्योंकि ग्यारह क्वेश्चन दोस्तों पीछे के वीडियो में ऑलरेडी हम देख चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों आज का जो आपका पहला क्वेश्चन है वो पूछ रही है कि किसी तुल्यकारी उपग्रह की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई लगभग कितनी होती है। तो आपको दोस्तों बता दें कि बारह का जो यहाँ पर ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी कि दोस्तों छत्तीस हज़ार किलोमीटर। यानी कि क्वेश्चन समझने की कोशिश कीजिएगा, तुल्यकारी उपग्रह का क्या मतलब होता है। जो आपको आप बता दें उपग्रह, जैसे आप समझते हैं कि ये पृथ्वी है और पृथ्वी का मात्र एक ही उपग्रह है दोस्तों, आपको बता दें वो है दोस्तों मून। तो आपका अगर ये क्वेश्चन का सीधा सीधा कहने का मतलब है तुल्यकारी उपग्रह, तो अर्थ से मून का जो है लगभग कितना ऊंचाई है ये आपको सीधा समझना है, तो छत्तीस हज़ार किलोमीटर है। और ये अर्थ का केवल एक ही उपग्रह है मून, जो कि अर्थ के चारों तरफ क्या करते हैं दोस्तों, चक्कर लगाती है। चलिए इसी तरह हम लोग जो है दोस्त अगला जो आपका दो नंबर क्वेश्चन है आज का उसको देख लेते हैं। पूछ रहे कि वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से हो जाता है। आप सभी जानते हैं कि वर्षा का जो बूंद है वो गोलाकार आकार में दोस्तों नीचे गिरती है, तो इसका कारण क्या है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो बी ऑप्शन है आज का बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी कि पृष्ठ तनाव के कारण, सरफेस टेंशन जिसको हम लोग बोलते हैं, जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट होंगे वो समझ सकते हैं, सरफेस टेंशन यानी कि पृष्ठ तनाव के कारण ऐसा होता है। अगला हम आपका क्वेश्चन देख लेते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन आज का जो है पूछ रही है कि महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज किस देश से संबंधित थे। तो आर्किमिडीज का संबंध किस देश से है, या फिर सीधा समझ लीजिए कि किस देश के वो रहने वाले थे। तो यहाँ पर चौदह का जो दोस्तों आपका डी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी कि ग्रीस। ग्रीस जो देश है दोस्तों वहाँ के ही आर्किमिडीज जो आपके वैज्ञानिक थे वो थे। दोस्तों आपको बता दें कि वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि दोस्तों आपको सारा बात जो है समझ में आ सके और साथ ही साथ याद होता चले। और अगर अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिएगा ताकि आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके, क्योंकि ITI संबंधित सभी जानकारी और ITI का तैयारी भी दोस्तों आप लोगों को इस पर कराया जाता है इस चैनल के माध्यम से। और दोस्तों आपको बता दें कि अगर अभी तक आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए हैं जो कि आपके ITI exam के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। वहाँ पर दोस्तों आपको 10 साल का Previous Year का क्वेश्चन और आने वाले एग्जाम के तैयारी के लिए सभी सबजेक्ट का Model Set और दोस्तों सभी सबजेक्ट का मोस्ट vvi question भी दोस्तों वहाँ पर आपको जो है उपलब्ध है। तो वहाँ पर दोस्तों उस एप्लीकेशन का खासियत है कि वो केवल दोस्तों पाँच एम बी में ही इतना सारा मटेरियल वहाँ पर आपको दोस्तों मिल जाएगा, जिसका दोस्तों साइज़ अगर आप अपने फ़ोन में इतना PDF रखते हैं तो कम से कम दोस्तों आपको 500 से भी अधिक एम बी क्या करना होगा, खर्च करना होगा। तो अगर अभी तक आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए हैं तो यहाँ पर आपको दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका हम लिंक दे दिए हैं, वहाँ से जाकर के उसको डाउनलोड कर लीजिए और आज से ही अपना तैयारी शुरू कीजिए, क्योंकि दोस्तों आपका समय बेहद ही क्या है महत्वपूर्ण और कम समय में कम से अधिक से अधिक आप तैयारी करने का कोशिश कीजिए। यहाँ पर हम देख लेते हैं आपका अगला क्वेश्चन नंबर पंद्रह पूछ रहे कि पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा है ना तैर रहा है। पानी का एक गिलास है, उस गिलास में दोस्तों क्या है, एक बर्फ का टुकड़ा क्या हो रहा है, तैर रहा है। जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा। ये बर्फ जब क्या हो जाएगी, पिघल जाएगी, तो पानी के स्तर में यानी कि पानी ऊपर जाएगा या फिर का पानी का स्तर घट जाएगा या फिर आपका वैसा ही रहेगा, ये आपको दोस्तों बताना है। तो पंद्रह का जो यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, यानी कि उतना ही रहेगा, क्योंकि दोस्तों पहले से भी तो बर्फ आपका पानी में ही डूबा रहा था। एक बट्टा नौ भाग आपको पीछे के वीडियो में मेरे द्वारा बताया भी गया था कि एक बट्टा नौ भाग तो ये आपका डूबा ही रहता है। और बर्फ का घनत्व क्या होता है दोस्तों, पानी के घनत्व से कम होता है, जिसके कारण आपका उतना ही स्थिति रह जाता है पानी का, उसमें न तो बढ़ोतरी होती है न ही कमी होती है। चलिए आपका यहाँ पर जो सोलह नंबर क्वेश्चन है, सोलह नंबर क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन के द्वारा दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम का प्रतिपादन किसने किया। तो गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम जो था दोस्तों वो किसने दिया, सिंपली ये आपको दोस्तों बताना है। तो सोलह का जो दोस्तों यहाँ पर ए ऑप्शन है बिल्कुल ही सही जगह, यानी कि न्यूटन ने दिया। अब बात कर लेते हैं दो मिनट में शॉर्टकट में कि आखिर गुरुत्वाकर्षण का जो सार्वत्रिक नियम है वो क्या है। न्यूटन ने दोस्तों उन्होंने बताया कि अगर कोई दो वस्तु है और उसका इसका मान दोस्तों मान लीजिए कि मास है एम वन और इसका मास है एम टू, और दोस्तों अगर इसके बीच इसके केंद्र के बीच का जो दूरी है दोस्तों वो अगर आर है, तो उन्होंने बोला कि इस पर जो लगने वाला बल होगा, जो गुरुत्वाकर्षण का जो अर्थ है दोस्तों इसका अर्थ है कि दुनिया के सभी वस्तु एक दूसरे को अपने केंद्र की ओर क्या करती है, आकर्षित करती है। तो कितना आकर्षित करेगी यही इसमें बताया गया। तो आपको बताया गया गुरुत्व इनके द्वारा, न्यूटन जी के द्वारा, न्यूटन जो आपके वैज्ञानिक उनके द्वारा बताया गया कि जो वस्तु है वो कितना बल लगाएगा। सभी दुनिया के सभी वस्तु एक दूसरे को क्या करती है, एक दूसरे के ऊपर बल लगाती है, तो बल कितना लगाएगी यही आपको बताया गया। तो वहाँ पर दोस्तों एफ बराबर G into M one M two और बट्टे आर स्क्वायर दोस्तों क्या किया गया, बोला गया ये फार्मूला दिया गया और यही फार्मूला गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम है। एफ बराबर G into M one M two बट्टे आर स्क्वायर, यानी कि जो फोर्स होगा दोस्तों वो मास के गुणनफल के समानुपाती होगा और दूरी के व्युत, दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा, ऐसा बोला गया इसके नियम के आधार पे। अब देख लेते हैं आपका जो अगला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर सत्रह, यहाँ पर आप देख सकते हैं, पूछ रहे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक केजी द्रव्यमान के है ना पिंड पर कार्यशील पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का सही मान है। एक केजी द्रव्यमान जो होगा दोस्तों, एक केजी द्रव्यमान वाला जो कोई वस्तु होगा उस पर कितना गुरुत्वाकर्षण जो है बल लगेगा पृथ्वी के द्वारा, ये आपको बताना है कितना न्यूटन लगेगा एक केजी वस्तु के, जो एक केजी जो द्रव्यमान वाला वस्तु होगा उसके ऊपर पृथ्वी के द्वारा कितना गुरुत्वाकर्षण बल लगाया जाएगा, कितना न्यूटन, ये आपको दोस्तों क्या करना है बताना है। सत्रह का यहाँ पर जो आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी कि दोस्तों nine point one, nine point eight newton. और न्यूटन दोस्तों आपको बता दें कि न्यूटन जो है वो बल का क्या है, एसआई मात्रक है, ये भी दोस्तों आप याद रखेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो आपका अठारह नंबर क्वेश्चन है, अठारह नंबर क्वेश्चन पूछ रहे कि एक हॉर्स पावर यानी कि एक एचपी कितने वाट के बराबर होता है। एक हॉर्स पावर जिसको हम लोग दोस्तों एचपी बोलते हैं और इसको शुद्ध हिंदी में बोला जाए तो इसको अश्व शक्ति भी कहीं कहीं पे लिखा हुआ है। तो एक अश्व शक्ति बोलिए या फिर एक हॉर्स पावर बोलिए या फिर एक एचपी बोलिए, तो ये कितना के बराबर होता है, कितना वाट के बराबर होता है, ये आपको बताना है। तो 18 का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी कि 746 वाट। कितना दोस्तों, 746 वाट के बराबर होता है। ये आपको दोस्तों क्या करना है, याद रखना है, एक एचपी। इसके बाद यहाँ पर आपका जो 19 नंबर क्वेश्चन है, 19 नंबर क्वेश्चन के द्वारा दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कितने, किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएँ, सभी वस्तुएँ पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती हैं। दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया कि न्यूटन ने सबसे पहले बताया कि गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया। गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया, न्यूटन ने दिया। गुरुत्वाकर्षण का नियम मतलब सभी जितने भी वस्तु हैं सभी को पृथ्वी अपने केंद्र की ओर जो है आकर्षित करती है, इसे हम गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। लेकिन न्यूटन से भी पहले कौन ऐसे व्यक्ति थे जो गुरुत्वाकर्षण के नियम को बता चुके थे और वो बोल चुके थे कि सभी वस्तुएँ पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती है, मतलब खींची जाती है, ये किन्होंने बताया था। तो 19 का यहाँ पर दोस्तों आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर आपका डी, यानी कि दोस्तों ब्रह्मगुप्त ने दोस्तों न्यूटन से भी पहले ये बात, ये जानकारी दे दिया था। दोस्तों आपको बता दें कि अगर अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारा एप्लीकेशन को दोस्तों अगर अभी तक आप डाउनलोड नहीं किए हैं, जो कि दोस्तों आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है, तो उस एप्लीकेशन को नीचे जो आप दोस्तों आपको बता दें इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया उस एप्लीकेशन का, उसको आप लोग जो है जल्द से जल्द डाउनलोड कर लीजिए, जहां पर दोस्तों आपको 10 साल का Previous Year का क्वेश्चन, उसके बाद सभी सब्जेक्ट का Model Set और सभी सब्जेक्ट का वहाँ पर जो है मोस्ट vvi question वहाँ पर दोस्तों आपको मिल जाएगा, तो आप लोग अभी ही डाउनलोड कर लीजिए। हम देखते हैं आपके क्वेश्चन नंबर 20 को। क्वेश्चन नंबर 20 दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा उष्मा का यूनिट है। उष्मा का यूनिट आपको बताना है। यूनिट मतलब मात्रक, यूनिट मतलब मात्रक होता है। उष्मा का मात्रक वो भी दोस्तों ऐसा ही मात्रक याद रखना, उष्मा का ऐसा ही मात्रक आपको बताना है यहाँ पर। तो उष्मा का ऐसा मात्रक यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि 20 का जो सही आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा, क्योंकि उष्मा का जो ऐसा मात्रक होता है दोस्तों वो होता है जूल। इसके बाद हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर जो दोस्तों यहाँ पर आपका 21 है। क्वेश्चन नंबर 21 के द्वारा दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान में एक ही होंगे। दोस्तों आपको बता दें कि जो ताप है उस ताप को दोस्तों ताप का अलग अलग यूनिट है। आप यहाँ पर जैसे दो, यहाँ पर आप ये आप देख सकते हैं कि एक सेल्सियस होता है डिग्री सेल्सियस और एक होता है दोस्तों डिग्री फ़ारेनहाइट। तो ये दोनों के दोनों दोस्तों आपको बता दें कि ये दोनों के दोनों ही आपका ऐसा यूनिट नहीं है ताप का। तो तापमान का ऐसा यूनिट क्या होता है ये भी दोस्तों आप याद रख लीजिए। ताप का ऐसा यूनिट होता है केल्विन, ये आपको दोस्तों याद रहना चाहिए। ताप का ऐसा यूनिट होता है केल्विन। अब इस क्वेश्चन को हम समझ लेते हैं कि यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा रहा है। ये क्वेश्चन दोस्तों पूछ रहे हैं कि सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में एक ही होंगे कौन सा तापमान, कौन सा तापमान सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में एक ही होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो ए ऑप्शन है बिल्कुल ही हो जाएगा माइनस चालीस डिग्री। माइनस चालीस डिग्री जो दोस्तों तापमान है वो सेल्सियस में ही भी आपका माइनस चालीस डिग्री ही रहेगा और फ़ारेनहाइट में भी दोस्तों माइनस चालीस डिग्री ही दोस्तों क्या होगा रहेगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिएगा ताकि आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। क्योंकि दोस्तों ITI संबंधित सभी जानकारी और ITI संबंधित बहुत सारे क्लास दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को तक पहुंचाया जा रहा है। और एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहां से जाकर के आप एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं।